आज हम पढ़ेंगे Chromosomes एंड डीएनए के बारे में। क्रोमोसोम होता क्या है? क्रोमोसोम अगर हम देखें ना वर्ड, तो इसके अंदर हमें दो वर्ड्स देखने को मिलते हैं। क्रोमो का मतलब कलर होता है और सोम्स का मतलब बॉडी होता है, यानी एक ऐसी बॉडी जो काफ़ी कलरफुल हो, जिसका पिगमेंट काफ़ी ज़्यादा डार्क हो, उसको हम क्रोमोसोम का नाम देते हैं। अब इनके अगर स्ट्रक्चर पे देखें ना, तो इनका स्ट्रक्चर बिल्कुल थ्रेड like स्ट्रक्चर की तरह होता है, यानी जिस तरह हमारा धागे का स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल उसी तरह हमारे क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर होता है, और ये हमारे न्यूक्लियस के अंदर रहते हैं। इसके अलावा अगर हम क्रोमोसोम की विजिबिलिटी की बात करें ना, तो क्रोमोसोम हमारे माइक्रोस्कोप के, हम माइक्रोस्कोप के अंदर जब एक सेल लेते हैं ना, तो क्रोमोसोम हमारे सेल डिवीजन के दौरान विजिबल होते हैं। अब सेल डिवीजन में हमारे चार फेजेस होते हैं, prophase, metaphase, anaphase and telophase. अब इससे ये मुराद नहीं कि हमें चारों के चारों फेज में क्रोमोसोम विजिबल देखने को मिलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। सिर्फ और सिर्फ मेटा और एनाफेज में ना क्रोमोसोम विजिबल होता है, और वो इतना ज़्यादा विजिबल होता है कि हम ना उसके क्रोमोसोम के नंबर तक काउंट कर सकते हैं सेल के अंदर। अब अगर इसकी हम डिस्कवरी की बात करें ना, तो इन 1882 वेल्डर फ्लेमिंग एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने सैलामेंडर का लार्वा पढ़ते हुए क्रोमोसोम को डिस्कवर किया। उसके साथ साथ जब उन्होंने डिफरेंट और स्पीशीज़ को स्टडी किया तो उन्हें पता चला कि स्पीशी टू स्पीशी क्रोमोसोम के जो नंबर होते हैं ना वो डिफरेंट होते हैं, लेकिन within the same species chromosome के नंबर सेम होते हैं। अगर वो डिफरेंट हो रहे हैं, इसका मतलब फर्द जिसमें वो डिफरेंट हैं उसमें कोई ना कोई एबनॉर्मेलिटी है, वरना naturally species to species chromosome different होते हैं, लेकिन एक स्पीशी के अंदर अगर उसके हम डिफरेंट, अ, सेम स्पीशी के लोगों को देखें तो उनके अंदर क्रोमोसोम सेम होने चाहिए, डिफरेंट नहीं होने चाहिए। जैसे कि अगर हम देखें फंगस के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक पेयर क्रोमोसोम का पाया जाता है, यानी कि ये सिर्फ दो Chromosomes होते हैं। फर्न्स में देखें तो उनके अंदर हमें 500 प्लस पेयर्स देखने को मिलते हैं क्रोमोसोम के। इसी तरह मॉस्किटो के अंदर सिर्फ और सिर्फ 6 Chromosomes होते हैं, यानी 3 पेयर हमें देखने को मिलेंगे। हनी बी में 32, कॉर्न में 20 Chromosomes, शुगर केन में 80 क्रोमोसोम, फ्रॉग में 26 और माउस में 40। इसके अलावा हम ह्यूमंस के अंदर 46 Chromosomes देखने को मिलते हैं, यानी 23 पेयर्स। अब ये Chromosomes हैं क्यों, इनकी वजह क्या है, इनका रोल क्या है हमारी बॉडी में? Chromosomes बेसिकली हमारे जीन्स को अपने अंदर स्टोर करके रखते हैं। हर स्पीशी का जो भी जीन, जो भी डीएनए होता है वो क्रोमोसोम के अंदर होता है स्टोर, और वो ही हमारी बॉडी को डेवलप करने में मदद करता है, उसको फंक्शन प्रॉपरली करवाने में ना हमारे Chromosomes काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे होते हैं। इसीलिए क्रोमोसोम हमारे लिए नेसेसरी है। इसके अलावा अगर हम बात करें क्रोमोसोम के नंबर के ऊपर, तो नंबर ऑफ Chromosomes ना हर स्पीशी, हर बॉडी के अंदर कांस्टेंट रहना चाहिए, जो उसका एक नेचुरल नंबर है।
ना ही उसमें से एक ज़्यादा होना चाहिए क्रोमोसोम उसकी बॉडी में, ना ही उसमें से एक कम होना चाहिए। अगर कम या ज़्यादा होंगे क्रोमोसोम तो उसको डिफरेंट कॉन्सिक्वेंसेस देखने को मिलेंगे। अगर एक बॉडी में किसी क्रोमोसोम की कमी है तो उसको ऑफ कोर्स उस चीज़ की डेफिशिएंसी फेस करनी मिलेगी, जिसकी वजह से क्या होगा, उसकी बॉडी प्रॉपरली डेवलप नहीं होगी। इवन अगर कोई बहुत ज़्यादा स्पेशल क्रोमोसोम किसी की बॉडी में मिसिंग है तो उससे उसकी डेथ भी हो सकती है। इसी वजह से हमारी बॉडी के अंदर जो नंबर ऑफ़ Chromosomes होने चाहिए वो बिल्कुल एक कांस्टेंट अमाउंट में होने चाहिए, जो हमारी स्पीशी में एक नेचुरली अमाउंट के Chromosomes हैं। उसके अलावा अगर कोई ऊपर नीचे हो रहा है क्रोमोसोम तो वो हमारी बॉडी के लिए अच्छी चीज़ नहीं है। इनफैक्ट वो किसी भी स्पीशी के लिए ना अच्छी चीज़ नहीं है। सो ये एक छोटा सा इंट्रो था हमारे Chromosomes के ऊपर, बाकी हम इनकी टाइप्स वगैरह पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।
अगर ये लेक्चर आप कंप्लीटली देखना चाहते हैं और इसके साथ साथ बेशुमार एमसीक्यूज़, उनके आंसर्स और एक्सप्लेनेशंस भी हासिल करना चाहते हैं एंड दैट ऑल फ्री, तो अभी गूगल प्ले स्टोर पे जाइए एंड लिखिए Hippo E-Learning Program। हमारी ऐप डाउनलोड कीजिए। ना सिर्फ इसे खुद यूज़ कीजिए बल्कि अपने दोस्त एंड क्लास फेलोज को भी रेकमेंड कीजिए।